खबर चंडीगर से है, हर्याना कैबिनेट की अनवचारिक बैचक है सियम मोरो हरलाल के अधिक्षता में ये बैचक हो रखी है अनवचारिक बैचक में प्रदेश में सिक्षा की गुणवत्ता और सिक्षा विभाग से जुड़े मुद्दों समेथ अन्य तमाम मुद्दों पर चर्चा होनी है पिछली बैठक में ट्रांसपोर्ट विभाग पर चर्चा की गई थी और इस बैठक में एहम मुद्दा शिक्षा की गुणवर्टा को बहतर बनाना रहेगा और जिस तरीके से हर्याना कैबिनेट की अनौपचारिक बैठक है और जिस तरीके से लगातार कैबिनेट के विस्तार के बाद से लेकर अब तक तमाम मंत्री कहीं या तमाम सरकार की नुमाइंदे कहीं काफी एक्शन के बोड में नजर आ रहे हैं और अब इस अनौपचारिक प्रबेग को किया जा रहा है और इस बीट अगर बात की जाए तो पिछली बैठिक में ट्रांस्पोर्ट विभाग पर सिक्षा की गई थी और इस इस बैठक में एहम जो मुद्दा है वो सिच्छा विभाग के बारे बीच्छा की गुणवर्ता को बहतर बनाने पर विचार विमश्च किया जा रहा है करेंद के अनौपचारिक बैठक है इस बैठक को काफी एहम भी माना जा रहा है लगातार एक्षन में नजर आ रही है मनोहर काबिनेट के तमाम मंत्री जा जानकारिक लिए हमारे साथ जुड़े हैं अनलमोर एक बार फिर सबुक करते हैं अनलमोर का जे निलमोर जो सब्सक्रा खर्शे हो अपड़ित हैं ऑपडित को यह है मनोहर कर दाख जात इस बैतक बैतंना बैत कि टुका जेसरा चेड़ जा भी में आध्यों भी मोलेचीत के जाज रहा है विश्श्बगी टेजिश जी तो इस बार की जो बैठक है एहम मुद्दा सिक्षा विभाग से जुड़ा हुआ ही रहेगा और पिछली बार की बैठक में ट्रांसपोर्ट से जुड़ा हुए मुद्देर रहे थे अनौपचारिक बैठक है शुरू हो चुकि हैं बहुत बहुत शुक्राया तुमाम जानकारी के लिए तो हरियाना कै Championship की अनौपचारिक बैठक है और अगर इस बैठक की बात करते हैं तो क्योंकि अनौपचारिक बैठक है कई ऐसे मुद्धें जिन पर चर्चा संभब है लेकिन एहम इसमें माना जा रहा है कि सिक्षा विभाग से जड़े पर मुद्धियों हो सकते हैं कि हरियाना में कैसे सिक्षा किस तरको बेतर किये जाने की जरूरत है झाल